नमस्कार मित्रों, anmol teachers पर आज हम जानेंगे कि rajasthan के कर्मचारी किस प्रकार अपनी sso id बना सकते हैं। सबसे पहले हम गूगल पर लिखेंगे sso। sso लिखते ही हमारे सामने इस प्रकार से ये पेज ओपन होगा। तो हम यहाँ पर या तो डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन पर जा सकते हैं या हम इस लिंक पर क्लिक करके जा सकते हैं। तो साथियों, हम इस लिंक के द्वारा sso id का निर्माण करेंगे। देखो, हमने यहाँ क्लिक किया तो इस प्रकार से पेज ओपन होगा। आपको ये यहाँ से क्रॉस कर देना है। क्रॉस करने के बाद हमारे सामने ये पेज ओपन होगा। इस पर हमको यहाँ ऊपर देखना होगा, लिख रखा है रजिस्ट्रेशन। हमको यहाँ रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते हैं, हमारे सामने ये तीन ऑप्शन होंगे। पहला सिटीजन का, दूसरा उद्योग का और तीसरा गवर्नमेंट एम्प्लॉय का। ये साथियों नागरिकों के लिए है, ये कॉमर्शियल के लिए है और ये गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए है। सिटीजन यहाँ पर अपनी जो sso id है उसको चार प्रकार से बना सकते हैं, जन आधार कार्ड द्वारा, भामाशाह द्वारा, Facebook द्वारा और गूगल द्वारा। तो हमको साथियों गवर्नमेंट एम्प्लॉय का करना है तो हमको यहाँ गवर्नमेंट एम्प्लॉय पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम गवर्नमेंट एम्प्लॉय पर क्लिक करने करते हैं, हमारे सामने यहाँ एक पेज आ जाता है sipf का। साथियों, हम sipf पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ये पेज ओपन होगा। इस पर यहाँ हम एस यहाँ पर sipf नंबर मांग रहा है और यहाँ पर sipf के पासवर्ड। sipf नंबर के स्थान पर हमको हमारी एम्प्लॉय आईडी लिखनी होगी जो कि आर जे से चालू होती है। जैसे कि आर जे एल 2012 जो भी है, जो हमारी आईडी है एम्प्लॉय आईडी, वो यहाँ दर्ज करनी है। और साथियों, यहाँ पासवर्ड में हमको हमारा जन्म दिनांक जो डेट है, जन्म की जो दिनांक है, डीओबी हमारी है, वो यहाँ पर दर्ज करनी होगी। उसको हम कैसे दर्ज करेंगे, मान लो किसी की डेट ऑफ बर्थ 1/1/1993 है तो इसको हम कैसे दर्ज करेंगे, जीरो वन जीरो वन उन्नीस सौ तिरानवे, यानी कि हमको 8 डिजिट में दर्ज करनी होगी। तो साथियों देखते हैं, हम इसको दर्ज करते हैं तो आगे क्या ओपन होता है। जैसे मैं यहाँ मेरी एम्प्लॉय आईडी और मेरे पासवर्ड यहाँ दर्ज करता हूँ। जैसे ही हम यहाँ दर्ज करते हैं तो हमको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा, यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे ही नेक्स्ट पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा, जिसमें यहाँ आपके ऊपर एम्प्लॉय आईडी, यूज़र आईडी के स्थान पर आपको पहले से ही दर्ज की हुई मिलेगी। यहाँ पर ये मांग रहा है पासवर्ड और यहाँ मांग रहा है कंफर्म पासवर्ड। यहाँ पर पासवर्ड हम कैसे लिखेंगे साथियों, जैसे कि पहले हम लिख देते हैं, यहाँ मान लीजिए हमने लिख दिया ओम, उसके बाद में हम कोई ना कोई एट द रेट वगैरह का चिन्ह लगाएंगे और उसके बाद यहाँ नंबर्स भी लिखेंगे, यानी कि ये तीनों फॉन्ट इसमें आने चाहिए। साथियों, जैसे ही हम ये पासवर्ड लिखकर कंफर्म कर देते हैं तो उसके बाद में हम जैसे ही यहाँ कंफर्म करेंगे तो हमारी एम्प्लॉय आईडी कंप्लीट हो जाएगी और हमारे मोबाइल पर इसका मैसेज आ जाएगा। साथियों, आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत। सब्सक्राइब कीजिए ANMOL TEACHERS को एजुकेशन संबंधी वीडियो तुरंत पाने के लिए।